Hello friends, welcome to Gyaanadda presents current affairs. आज हम आपके लिए फिर से current affairs के कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। जी हाँ, आज है 23april 2020 और आज का दिन वर्ल्ड बुक डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आज के क्वेश्चंस के बारे में। पर उससे पहले कि वीडियो को आगे बढ़ाएं, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं आ-, आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस राज्य ने छात्रों की मदद करने के लिए get set go portal launch किया है? तो आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक राज्य के द्वारा बच्चों की ऑनलाइन स्टडी के लिए get set go portal launch किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन कोविड इंडिया सेवा पोर्टल लॉन्च किया है? एंड द आंसर इज स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, राष्ट्रपति के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राष्ट्रपति के सचिव के रूप में नियुक्त किए जाने वाले व्यक्ति का नाम है Kapil Dev Tripathi ji. Next question is, पृथ्वी दिवस 2020 का विषय क्या है? हाल ही में कल के दिन 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया गया है और उसका विषय है क्लाइमेट एक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 23 अप्रैल को जारी होने वाली सुधा मूर्ति की पहली ऑडियो बुक का क्या नाम है? और उसका नाम है how the onion got its layers. Next question is, किस रा-, राज्य ने कोविड नाइन्टीन लक्षण की तेजी से जांच के लिए तिरंगा वाहन लॉन्च किया है? तो तिरंगा वाहन लॉन्च करने वाले जो व्यक-, राज्य है वह है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट अभी हाल ही में घटा दिए हैं, उनको कितने प्रतिशत कर दिया है? और उनको रिवर्स रेपो रेट को घटाकर 3.75% कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत 180 देशों के बीच में 142वें स्थान पर आया है और नॉर्वे जो है वो फर्स्ट रैंकिंग पे आया है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री-, मंत्रिमंडल द्वारा स्वास्थ्य कर्मियों से हिंसा पर कैसे अपराध बनाए जाने के अध्यादेश को मंजूरी दे दी है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस तरीके के अध्यादेश को मंजूरी दे दी है? वह अपराध किस तरीके के होंगे? असंज्ञेय और गैर जमानती। अगला क्वेश्चन है, किस देश में दुनिया के सबसे बड़े फुटबॉल स्टेडियम का निर्माण शुरू हुआ है? तो सबसे बड़े फुटबॉल स्टेडियम का निर्माण किस देश में शुरू हो गया है? आंसर है चीन। आशा करते हैं आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करें ताकि हमको और ज़्यादा मोटिवेशन मिले। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों को इस क्वेश्चन से हेल्प हो सके। और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.